कोरोना वाइरस की महामारी की जंग की लड़ाय में देश वासियों को इस भायानक बीमारी से बचाने के लिए पीए मोधी जी द्वारा 21 दिनों का लोगडाउन जारी होने से रोज मर्रा की जिन्दगी गुजारने वाले सभी गरीब और शरमी की लोगों की रोजी रोटी को लेकर एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया है और लोगों को खाने पीने की चीजों को लेकर बड़ी ही जिद्ध जहत करनी पड़ रही है और ऐसे कटित समय में सूरत में जम्यते उल्माई हिंद की जानिब से बिना किसी जातियत धर्म के भैदबाओ की ये बिना मानवता महकाई जा रही है आपको बता दे कि जिस दिन से यानि की तारिक 22 मार्च के दिन जन्ता कर फिए और फिर दूसरे दिन से सिटे लोगडाउन के आदेश का जब से पीएम मौधी जी द्वारा हुपम जारी हुआ है उस दिन से लेकर आज तक सूरत में जमियते उल्माई हिंद की ओर से अब तक करीब 4000 अनाज किट का विद्रण सहर के स्लम विस्तार में बसे गरीब और स्रमिक लोगों को किया गया आपको बताते चले के सहर के स्लम विस्तार जैसे की भेस्ता नवास, कोसाड अवास और सूरत सहर के जादातर स्लम विस्तारों में घर घर जाकर सर्वे करके सभी जरुवतमंद गरीब लोगों को जीवन जरूरी चीज़ें जैसे की आटा, चावल, डाल, चाय, शक्कर, तेल और खाने पीने के लिए वापरास में लिए जाने वाली चीज़ें की अनाज किट बना कर गरीब और शरमिक लोगों को वित्रित की गई और मानवता महकाई गई और साथी जरूरतमंद गरीब लोगों को फूड पैकेट और दूद भी वित्रित किये जाते हैं रिपोर्ट पाइपर विट बठान समाचार इंडिया नियूर्स सूरत जी आपका नाम अर्शद आहमाद अब्दूर कादिर मीर जम्यत उलमाहीं सूरत की जानिव से इस नाजुक मौके पर मजभब जातनाथ के बेदभाव के बगेर सूरत के बहुत सारे इलाकों में तक्रीबन चार हजार कीटे तक्सीम की गई और जहां जहां से हमारे पास मुतालबे आए और मांगे आई हमारे साथी उनके घरों में जा जाकर कीटे तक्सीम की और ये नहीं देखा गया कि ये कौन से मजभब का तालुक वाला है कौन से धरम से इसका मेल है बस मानवता की दरस्तिये सब का ताउन बराबर किया गया और एक ऐसी कीट हमने तयार की कि कमसकम एक घर के अंदर दस बारा दिन तक अच्छी तरह वो लोग इस्तेमाल कर सकते हैं और सूरत के भेस्तान है कौसाड आवाज है उनका इलाका है नुसारी में मतालबा आया तो नुसारी दो सो कीट वहां पहुंची रांदेन के कई अलाकों में और ये रामपुरा के 19 अलाके जमियत अलमा हिंद सूरत को खास तरपर दिये गए तो एक एक घर में गए और सर्वे किया और तमाम घरों के अंदर अल्हम्दुलिल्ला यहां कीटे दी गई हमारे साथी जो है नुजवान टीम अल्ला उनको जज़ा खेर दे और रातों को तीन साड़े तीन बज़े तक कीटे तयार करती है और सुबो फिर वो लिस्ट के मताबिक लोगों के दर्मियान में जाकर कीट की तक्सीम की जाती है अच्छा यह कुछ लोगडाउन का पालन नहीं करते हैं उनको क्या किना चाओ गया लोगडाउन का पालन करना यह इनसान की अपनी जात की हिफाज़त के लिए है और अगर जो पालन नहीं करते हैं वो यह समझे कि वो अपनी जात को हला कर रहे हैं तो वो एक आत्मा हातिया खुदकुशी के करीब करीब हो जाता है लहादा सरकार की तरफ से जो कुछ हम को आदेश दिये जाए सुचना दिये जाए हमारे लिए जरूरी है कि वो उसका पालन करे बलकि अब तो हमारे मुफ्ती इमरान साथ ने का कि मुसाफा भी न करे मुसाफा करना भी यानि इसके अंदर भी हातों का हाथ से मिलना होता है उससे भी हम परेश करें सलाम करें ये सुननत है जवाब दे ये वाजिब है मुसाफा तो एक मुस्ताह वाल है झाल झाल मुसाफा झाल हाथ कि मुसाफा झाल जवाब मारा तो आप मुसाफा ये ये ये